नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवरा सेंग भारत में मेडिकल पाट क्रमों के प्रवेस में धांदली को रोकने के लिए राश्टिये पात्परता हुआ प्रवेस परीक्षा याने नीट की शुरुवात की गए थी लेकिन अब इस परीक्षा में बड़े घुटाले की बास सामने आई है जिसमें परीक्षा पास करवाने के लिए प्रॉक्सी का उप्योग करने का प्रयास किया गया था और प्रति उम्मीद बार 50 लाग रुपे का भुगतान भी किया गया था ये खुला सा केंद्रे जांच एजनसी CBI ने किया है इस मामले में CBI के हाथ कई एहम सुराग लगे हैं NDTV की ख़बर के मताविक कई कोचिंग सेंटर्स घुटाले में शामिल हैं CBI ने महराष्ट के कुछ कोचिंग सेंटर के खिलाब केस दर्ज किया है CBI की विरस्टाचार नरोधक शाखा ने परिमल कोट पल्लीवार के खिलाब मामला दर्ज किया है जो आर्क के एजुकेशन केरियर गाइडेंस नागपुर में एक एजुकेशन कंसल्टेंसी फर्म है CBI के मताबिक कोट पल्लीवार ने उमीदवारों के मातापिता से संपर्क किया था उन्होंने इन सबसे बड़े मेडिकल कॉलेजों में एडमीशन करवाने का बादा किया था 12 सितंबर को हुए एक्जाम में दिल्ली और रांची के पांच अलगलग सेंटर पर प्रॉक्सी कंडिडेट का इस्तेमाल किया गया CBI की FIR में कहा गया है कि पैरन्स से पोश्ट डेटेट चेक और दसवी और बार्वी की ओरिजिनल मार्क सीट ली गई CBI की FIR में कहा गया है कि पैरन्स से पोश्ट डेटेट चेक और दसवी और बार्वी की ओरिजिनल मार्क सीट ली गई बादा किया गया कि 50 लाक रुपए देने के बाद उनके मार्क सीट बापस कर दिये जाए मार्क सीट लेने का मकसद ये था कि प्रॉक्सी कंडिडेट के लिए और जिनल डॉक्यमेंट में छेट चार कर परिच्छा के लिए फरजी आई-कार्ड बनाया जाए FIR में ये भी कहा गया है कि जाच में पता चला है कि परिमल और उसके साहियोगियों द्वारा परिच्छा में बैठाने वाले उमीदवारों के यूजर आईडिय और पासवर्ड एकत्रत किये गए अपने पसंद का एक्जाम सेंटर चुनने के लिए नीट के लिए आविदन करने वाले उमीदवारों का यूजर नेम और पासवर्ड लिया गया इसके बाद तस्वीरों को मार्क करने के लिए उमीदवारों के यी आधार की कौपी ली गई सूत्रों के अनुसात कोट पल्लिवार ने इस काम के लिए दो और लोगों की मदद भी परिमल ने उमीदवारों को उस्तर कुंगी देने और OMR सीट में हेर फेर करने का भी आस्वासन दिया था एजन्सी के सूत्रों ने NDTV को बताया आरोपी द्वारा किये के बादों की जांच की गई और गरपतारियां की गई हलाके एजन्सी के सूत्रों ने कहा कि उमीदवारों के लिए लगे प्रॉक्सी N.E.E.T. केंदर पर नहीं आये और उमीदवारों को अनपस्तित के रूब में चिन्नित किया गया था नागपुर में कोचिंग सेंटर से जुड़े पांच लोगों को बिचोलियों के रूब में काम करने के लिए हिरासत में लिया गया था इस बात की जांच की जा रही है कि कितने उम्मीदवारों ने संदिकदों की मदद से ट्रॉक्सी राइटर से संपर्क किया और क्या बास्तब में कोई धोका धड़ी की गई थी बता दें कि एक खुलासा तमिलनाडू में आत्मत्याओं के एक कड़ी के बीच हुआ है पिछले कुछ सालों में तमिलनाडू में 15 उमीदवार आत्मत्या कर चुके हैं पिछले एक अप्ते में 3 उमीदवारों ने आत्मत्या की है जिसके बात तमिलनाडू में हंगावा मचा हुआ है आत्मत्यां को लेकर मुख्यमंत्री M.K. स्टॉलिन ने पिछले सप्ता परिच्छा परिणाम से त्रश्ट छात्रों से भावनात्मक अपील भी की थी मुख्यमंत्री ने कहा था कि मैं आपसे बिंती करता हूँ कि किरपया आपने जीवन को समाप्त न करें आपके लिए कुछ भी असंबब नहीं है इस आत्म विश्वास के साथ अध्यन करें माता पिता को भी बैच्चों में आत्म विश्वास पैदा करना चाहिए और उन्हें तनाव नहीं देना चाहिए इस ख़वर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट के लिए वने रहिए